नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बिहार समाचार में। तो चलिए Bihar की 10 प्रमुख बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं। रुकिए और रुक करने से पहले आपसे अनुरोध है कि वीडियो को एक लाइक अवश्य करें तथा कमेंट बॉक्स में ये बताएं कि आपके शहर में कोई समस्या है क्या, और साथ ही आप Bihar के किस जिले से हैं ये भी बताएं। Bihar में सावधान हो जाएं भूमाफिया, नीतीश सरकार जुटा रही है जमीनों का ब्यौरा, कब्जाने वालों को हटाया जाएगा। Bihar के भूमाफिया अब सावधान हो जाएं, क्योंकि राज्य में जितनी सरकारी जमीनें हैं नीतीश सरकार उनका ब्यौरा जुटा रही है। Bihar के हर एक जिलों से रिपोर्ट मांगी गई है। जिन लोगों ने सरकार की जमीनों पर कब्जा जमाया है उन्हें अब हटाने की तैयारी की जा रही है। यानी कि अब पूरे राज्य में विशेष तौर पर अतिक्रमण हटाओ अभियान चलाने की तैयारी चल रही है। Bihar राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने सरकारी विभागों से जमीनों का ब्यौरा मांगा है। विभाग के अपर मुख्य सचिव विवेक कुमार सिंह के हवाले से जारी पत्र में कहा गया है कि सभी विभाग को अपने स्वामित्व की जमीन का ब्यौरा दें। विभागों की ओर से मुख्यालय से लेकर जिला एवं अनुमंडल स्तर पर जमीन की खोज हो रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ऐसा माना जा रहा है कि नीतीश सरकार की यह कार्रवाई विशेष भू सर्वेक्षण के अलावा सरकारी जमीन को अतिक्रमण मुक्त करने के अभियान के तहत है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने अपने अंचलाधिकारियों को अतिक्रमण मुक्ति अभियान का जिम्मा दिया है। बीजेपी का राम मंदिर एजेंडा क्या नीतीश सरकार कर पाएंगे बर्दाश्त? संघ की बैठक के पहले Bihar में हिंदुत्व कार्ड। नब्बे के दशक में भारतीय जनता पार्टी ने जब राम मंदिर निर्माण का एजेंडा अपनाया था, तब देश भर में मंदिर निर्माण के लिए ईंट मांगी गई थी। बीजेपी की तरफ से खोले गए इसे हिंदुत्व कार्ड ने उसे भारतीय जनता पार्टी के स्तर पर ला खड़ा कर दिया था। आज देश भर में भारतीय जनता पार्टी अपने दबदबे को स्थापित कर चुकी है। Bihar चुनाव ने बीजेपी के बूते ही Nitish kumar वापस सरकार में हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने राम मंदिर निर्माण को लेकर जो नया अभियान Bihar में शुरू करने का फैसला किया है, वह Nitish kumar की मुश्किलें बढ़ा सकता है। भारतीय जनता पार्टी के विधानमंडल दल की बैठक में राम मंदिर निर्माण के लिए चंदा जुटाने का अभियान शुरू करने का कार्यक्रम तय किया गया है। राम मंदिर निर्माण के लिए पंद्रह से सत्ताईस जनवरी के बीच निधि संग्रह अभियान बीजेपी की तरफ से चलाया जाएगा। इस दौरान पार्टी के कार्यकर्ताओं को करोड़ों रुपए तक पहुंचाने का लक्ष्य दिया गया है। हर परिवार से दस रुपये का चंदा लेकर यह कार्यकर्ता मंदिर निर्माण कोष में राशि को जमा कराएंगे और अयोध्या में बनने वाले भव्य राम मंदिर के लिए यह राशि भेजी जाएगी। विधायक की हेकड़ी निकालने वाली दबंग एसपी फिर सुर्खियों में, किसी बॉलीवुड एक्ट्रेस से कम नहीं आईपीएस अंकिता शर्मा की स्टाइल। कभी विधायक की हेकड़ी निकालने वाली दबंग महिला आईपीएस अफसर अंकिता शर्मा एक बार फिर से सुर्खियों में आ गई है। इस बार अपनी सख्त पुलिसिंग को लेकर नहीं, बल्कि इस बार इस बात को लेकर वह चर्चा में है कि उन्होंने सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे स्टूडेंट को फ्री में पढ़ाना शुरू कर दिया है। अपनी लाइफ स्टाइल को लेकर काफ़ी चर्चित आईपीएस अंकिता शर्मा संडे के दिन अपने रूटीन से समय निकालकर वैसे बच्चों को पढ़ा रही है जो पैसे खर्च करने में असमर्थ हैं। भारतीय पुलिस सेवा की अधिकारी अंकिता शर्मा ने खुद भी अपने जीवन काल में काफ़ी कुछ देखा है। उन्होंने खुद बहुत सारी मुश्किलों का सामना किया है। उन्होंने मुश्किल हालातों को देखकर ये सीखा है कि ऐसे वक्त में की गई मदद सारी उम्र याद रहती है। अब वह खुद गरीब बच्चों को पढ़ा रही है। बताया जा रहा है कि इन दिनों उनका ऑफिस ही क्लासरूम बन जाता है। अंकिता उन स्टूडेंट्स को पढ़ा रही है जो गरीबी के चलते कोचिंग को महंगी फीस नहीं दे सकते। Bihar में एडीएम रैंक के आठ अधिकारियों की प्रतिनियुक्ति, जोनल मजिस्ट्रेट के रूप में होंगे तैनात। Bihar प्रशासनिक सेवा के आठ पदाधिकारियों को नई प्रतिनियुक्ति मिली है। Bihar लोक सेवा आयोग की ओर से असैनिक न्यायाधीश के पदों पर होने वाली परीक्षाओं को लेकर इन्हें सुपर जोनल मजिस्ट्रेट के रूप में तैनात किया गया है। सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक Bihar प्रशासनिक सेवा के आठ पदाधिकारियों को इस परीक्षा के लिए प्रतिनियुक्त किया गया है। ये सभी अधिकारी एडीएम और उप सचिव रैंक के हैं। छह December को दो पालियों में होने वाली इकतीसवीं Bihar न्यायिक सेवा की परीक्षा में ये अफसर सुपर जोनल अधिकारी के रूप में तैनात रहेंगे। Bihar इकतीसवीं न्यायिक सेवा की प्रारंभिक परीक्षा 6 December को आयोजित की जाएगी। आपको बता दें कि कोरोना वायरस महामारी के कारण इस परीक्षा को स्थगित कर दिया गया था। इस परीक्षा में शामिल होने के लिए साढ़े छब्बीस हजार छात्रों ने आवेदन किया है। इसमें कुल दो सौ उनचास पदों के लिए परीक्षा ली जाएगी। Patna में टैंकर से कार्बन डाइऑक्साइड गैस लीक, दिखा बर्फबारी जैसा नजारा। जी हां, बीते गुरुवार को Patna के विक्रम थाना क्षेत्र के गोरखोरी गांव के पास सड़क हादसे में कार्बन डाइऑक्साइड गैस से भरी टैंक लॉरी क्षतिग्रस्त हो गई। टैंक लॉरी के क्षतिग्रस्त होते ही उसमें से तेजी से गैस लीक होने लगा। मामले की सूचना जैसे ही स्थानीय लोगों को मिली तो लोग दहशत में आ गए। बताया जा रहा है कि गोरखोरी गांव के पास सड़क निर्माण हो रहा था, वहीं से गुजरने के क्रम में टैंक लॉरी बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई और गैस लीक होने से इलाके में अफरा तफरी का माहौल कायम हो गया। गैस लीक होने की वजह से बर्फबारी जैसा दृश्य सामने आ गया। टैंक से तेजी से हो रहे लीकेज की वजह से ग्रामीणों में दहशत व्याप्त है। चालक रामचंद्र ने बताया कि टैंक में कार्बन डाइऑक्साइड लेकर बिहटा की लोहा फैक्ट्री में जा रहा था। इस दौरान रास्ता भटक गया और विक्रम पहुंच गया। जिले में नए थानेदारों की पोस्टिंग, एसपी ने दी बड़ी जिम्मेदारी। Bihar में इन दिनों आपराधिक घटनाएं तेजी से बढ़ रही हैं। पुलिस वाले लगातार अपराधियों पर नकेल कसने की कोशिश में जुटे हुए हैं। इसी कड़ी में जिले में नए थानेदारों की पोस्टिंग की गई है। पुलिस कप्तान ने बड़ी जिम्मेदारी अधिकारियों को सौंपी है। vaishali जिले के एसपी ने तीन थानों में नए थानाध्यक्षों की पोस्टिंग की है। जिला पुलिस की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक दरोगा सुधाकर पांडे को पड़ेली बेलसर का नया थानाध्यक्ष बनाया गया है। इसके अलावा दरोगा सुनील कुमार को गंगा ब्रिज थाने में थानेदार के रूप में पोस्टिंग हुई है। इन दोनों अफसरों के अलावा दरोगा शशिमणि प्रभा को भी एसपी ने बड़ी जिम्मेदारी है। पुलिस कप्तान ने इन्हें चंदपुरा ओपी का प्रभारी बनाया है। पाँच दिनों के लिए बंद रहेगा कोइलवर पुल, आने जाने वाले लोगों को होगी परेशानी। भोजपुर जिले में बने नए कोइलवर पुल पर 5 दिसंबर से 10 दिसंबर तक आवागमन बंद रहेगा। बताया जा रहा है कि गृह विभाग के आदेश पर निर्माण के बाद पुल का उद्घाटन किए बगैर ही वाहनों का परिचालन शुरू करवा दिया गया था, लेकिन अब इसका उद्घाटन इसी महीने यानी 10 दिसंबर को केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी और केंद्रीय ऊर्जा राज्य मंत्री सह आरा सांसद आर के सिंह के हाथों होगा। वहीं नए पुल के एक हिस्से में बाकी बचे कार्यों को पूरा करने के लिए इसे फिलहाल पाँच दिनों के लिए बंद किया जा रहा है। उद्घाटन के बाद कोइलवर में सोन नदी पर नया पुल उद्घाटन के बाद फिर से परिचालन के लिए शुरू हो जाएगा। वहीं पुराने कोइलवर पुल पर वाहनों का परिचालन दोनों तरफ से पहले की तरह जारी रहेगा। Bihar में वैक्सीन आएगी तो आपका नंबर आएगा बाद में, पहले पाँच लाख से ज़्यादा हेल्थ वर्कर और डॉक्टरों को लगेगा टीका। कोरोना वैक्सीन के लिए आम आदमी को अभी लंबा इंतजार करना पड़ेगा। Bihar के पाँच लाख हेल्थ वर्करों को वैक्सीन की डोज देने के बाद ही आम आदमी का नंबर आएगा। सरकार पहले चरण में हेल्थ वर्करों को वैक्सीन के डोज देने की तैयारी कर रही है। भारत सरकार ने Bihar में हेल्थ सेक्टर में काम करने वालों को पूरा लेखा जोखा मांगा है। इसमें सरकारी और निजी डॉक्टरों के साथ मेडिकल क्षेत्र से जुड़े हर एक व्यक्ति की जानकारी शामिल है। सरकार के आदेश के बाद Bihar में मेडिकल कॉलेजों से लेकर सभी सरकारी और निजी अस्पतालों का पूरा ब्यौरा तैयार किया जा रहा है। राज्य स्वास्थ्य समिति ने प्रदेश के सभी जिला से सूचना मांगी है। Bihar में चालीस हजार से अधिक डॉक्टर रजिस्टर्ड हैं। मेडिकल काउंसिलिंग ऑफ इंडिया के मुताबिक आठ स्वास्थ्य कर्मियों पर एक डॉक्टर की तैनाती मानक है। पारा मेडिकल स्टाफ के साथ स्वास्थ्य विभाग में अन्य तकनीकी क्षेत्रों में लोग काम कर रहे हैं। आशा की संख्या की लगभग नब्बे हजार से अधिक है। आईएमए और पारा मेडिकल के साथ अन्य स्वास्थ्य सेवाओं से जुड़े अन्य कर्मियों की यूनियन से मिली जानकारी के मुताबिक प्रदेश में हेल्थ वर्करों की संख्या लगभग पाँच लाख है, जो सरकारी व प्राइवेट हेल्थ सेक्टर में काम कर रहे हैं। परिवहन विभाग की भर्ती में बड़ा फर्जीवाड़ा हो रहा है। patna में फिर पकड़े गए छह, अब तक कुल 26 अरेस्ट। ऐसा लग रहा है कि Bihar राज्य परिवहन विभाग के चलंत दस्ता सिपाही पद के लिए हुए रिटेन एग्जाम में बहुत बड़ा फर्जीवाड़ा हुआ है। रिटेन एग्जाम में बड़े पैमाने पर सॉल्वर गैंग हावी रहा है, जिन्होंने रियल कैंडिडेट्स की जगह ली है, उनकी जगह पर एग्जाम दिया है। ये बातें हम खुद से नहीं कह रहे हैं, क्योंकि लगातार दूसरे दिन patna में चल रहे फिजिकल टेस्ट के दौरान फर्जीवाड़ा का मामला सामने आया है। गुरुवार को इस मामले में शामिल छह और कैंडिडेट्स को गिरफ्तार किया गया है। इसमें nalanda के दिनेश कुमार व नीरज कुमार, bhagalpur के निकेतन कुमार, vaishali के नित्यानंद कुमार, patna के रोहन राज, khagaria के रवि कुमार शामिल हैं। आज फिजिकल टेस्ट में कागजातों के दौरान इनमें से किसी का भी थंब इम्प्रेशन और फोटो नहीं मिला। इसके बाद पुलिस टीम को बुलाया गया और सभी को उनके हवाले कर दिया गया। साथ ही एक एक एफआईआर भी थाने में दर्ज करा दी गई। बात करते हैं सबसे अंतिम खबर की, तो Bihar में मिले कोरोना के पाँच सौ इकहत्तर नए मरीज, 24 घंटे में छह की मौत। Bihar में कोरोना संक्रमण की रफ्तार अब धीमी हो गई है, लेकिन इसके बावजूद भी हर रोज हजारों की संख्या में पॉजिटिव मरीज मिल रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की ओर से ताज़ा अपडेट जारी की गई है। इस अपडेट के मुताबिक Bihar में पाँच सौ इकहत्तर लोग कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। इसके साथ ही राज्य में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर दो लाख सैंतीस हज़ार तीन सौ उनचास हो गई है। Bihar में फिलहाल छः हज़ार तिहत्तर कोरोना के एक्टिव मरीज हैं। राजधानी patna में कोरोना का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। राजधानी patna में एक बार फिर से सबसे ज़्यादा एक सौ सत्तासी नए मामले सामने आए हैं। गुरुवार को जारी ताज़ा अपडेट के मुताबिक Bihar के विभिन्न जिलों से पाँच सौ इकहत्तर नए मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही राज्य में कोरोना मरीजों का आंकड़ा दो लाख सैंतीस हज़ार तीन सौ उनचास हो गया है। पिछले चौबीस घंटे के भीतर छह व्यक्ति की मौत हुई है। इसके साथ ही राज्य में कोरोना से मरने वालों का आंकड़ा बारह सौ चौहत्तर हो गया है। Bihar के लोगों के लिए खुशी की बात तो यह है कि महज चौबीस घंटे के भीतर पाँच सौ सड़सठ कोरोना मरीज स्वस्थ हुए हैं। इसके साथ ही ठीक होने वाले मरीजों की संख्या दो लाख के करीब हो गई है। राज्य में अब तक कुल दो लाख तीस हजार एक मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही। Bihar से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बने रहें हमारे साथ। धन्यवाद।